जय हिंद साथियों, welcome back again my channel Anil army rider blogs. दोस्तों, आपका तहे दिल से स्वागत है मेरे चैनल के ऊपर और आशा करता हूं आप लोग अपने घर पर स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे दोस्तों। तो दोस्तों, आज आप लोगों के लिए और एक महत्वपूर्ण जानकारी के साथ आप लोगों के सामने हूं। और दोस्तों, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूं। तो आज का जो टॉपिक है वो होने वाला है 1600 मीटर का जो आर्मी रनिंग है उसके लिए जो बेस्ट डाइट प्लान क्या है दोस्तों। तो आज हम उस बेस्ट डाइट प्लान के बारे में बात करने वाले हैं दोस्तों। तो क्या है एक आर्मी आर्मी में भर्ती होने के लिए एक जवा, एक सोल्जर को क्या चाहिए होता है, कौन सी डाइट चाहिए होती है उसको, उसके ऊपर मैं आज आप लोगों से बात करने वाला हूँ। तो वैसे तो इंडियन आर्मी की आर्मी में भर्ती होने के लिए 1600 मीटर जो है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण एक उद्देश्य है दोस्तों। तो एक वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रखती है हर एक व्यक्ति के, हर एक जो एक यंगस्टर है उसकी लाइफ में 1600 मीटर रनिंग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस यानी मायने रखती है दोस्तों। तो आर्मी भर्ती है जो 1600 मीटर रनिंग की तैयारी बहुत ही अत्यंत आवश्यक है दोस्तों, क्योंकि बिना तैयारी के किए आप फर्स्ट जो फर्स्ट ग्रुप में रनिंग पास करना आसान नहीं है दोस्तों। तो दोस्तों इस चीज़ को आप लोग समझिए, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत कीजिए। आज जब तक आप अपने दौड़ के ऊपर कंसिस्टेंसी नहीं बनाएंगे तो I hope आप वहाँ पर क्या है उस रनिंग को कंप्लीट नहीं कर पाएंगे, अपने उस टास्क को कंप्लीट नहीं कर पाएंगे दोस्तों आप। तो दोस्तों आज मैं बात कर रहा हूँ इसी चीज़ की कि रनिंग की तैयारी करने में क्या है, प्रैक्टिस के साथ साथ आपको रनिंग डाइट यानी कि 1600 मीटर रनिंग शूज़ और रनिंग जो शॉर्ट्स हैं वो, उसका भी बहुत बड़ा योगदान रहता है दोस्तों। हमें अमूमन हमें क्या चीज़ पहननी चाहिए, आज मैं उस चीज़ के बारे में भी आपको बताऊंगा। जब भी हम रनिंग करते हैं तो हमको एक बेस्ट शर्ट, जो वेस्ट शॉर्ट होता है वो पहनना चाहिए हमेशा रनिंग करते टाइम। कभी भी आपको क्या है ऐसे हाफ बाजू नहीं पहनना है रनिंग करते टाइम। और इसको हो सके तो जो आपका इस यहाँ पर साइड स्टेप वाली जो बनियान आती है, टी शर्ट जो आती है, तो उसको आप क्या है पहन पहन सकते हैं। और नीचे आपने पहनना है तो शॉर्ट पहन सकते हो आप, जो हाफ शॉर्ट होते हैं वो भी आपको टाइट शॉर्ट नहीं पहनना है ज़्यादा दोस्तों, ताकि आपको रनिंग करते टाइम क्या है जो आपकी जो मसल्स हैं आपका जो है वो एकदम क्या है उनको बिल्कुल एकदम रिलैक्स रहें, वो उनको टाइट नहीं होने चाहिए दोस्तों वहाँ पर। तो वो चीज़ आपने वहाँ पर देखना है दोस्तों वहाँ पर। तो आज मैं बात करने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर दोस्तों इंडियन आर्मी रनिंग डाइट के बारे में और इंडियन आर्मी रनिंग की जो प्रैक्टिस करते समय किस तरह की डाइट आपको करनी चाहिए, आज मैं उस चीज़ के बारे में आप लोगों को बताऊंगा दोस्तों। तो इंडियन आर्मी जो रनिंग डाइट प्लान है वो जैसा कि हम जानते हैं दोस्तों कि हम जो डेली जो हमारा जो हेल्दी डाइट है, डाइट में तो वैसे सभी पौष्टिक जो तत्वों का होना बहुत ही अत्यंत ज़रूरी है, यानी कि आवश्यक है दोस्तों। जब भी हम डाइट प्लान करते हैं अपनी ज़रूरतों के अनुसार ऐसे खाद्य पदार्थ जिसमें protein, carbohydrates, calciums, magnesium, potassium, उसके बाद एंटीऑक्सीडेंट्स हों तो वो आपकी क्या डाइट का जो आपकी अपनी क्या है डाइट का हिस्सा जो बनाएँगे दोस्तों। तो ये चीज़ें आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ दोस्तों यहाँ पर। तो उससे पहले अगर आप, आपने चैनल को लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया है और सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और पहले से सब्सक्राइब कर रखा है तो बेल नोटिफिकेशन आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके दोस्तों। तो दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं रनिंग डाइट प्लान की। अलग अलग रनिंग के लिए अलग अलग होती है दोस्तों। मैराथन रनिंग के लिए पाँच किलोमीटर से दस किलोमीटर रनिंग के लिए अलग, वेस्ट लॉग के लिए अलग और जो आर्मी indianarmy की 1600 metre की जो रनिंग डाइट होती है वो अलग होती है दोस्तों। तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि 1600 metre indianarmy रनिंग की डाइट प्लान क्या है और जो भारतीय खाद्य, जो भारत के खाने के अनुसार जो बनाई गई हैं और जो आसानी से गांव और शहरों में मिल जाती है दोस्तों। तो यही चीज़ें मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं कि रनिंग डाइट प्लान में ना तो आपका जो है वेट कम होगा और ना ही बढ़ेगा दोस्तों, बल्कि आपके रनिंग के स्टेमिना को इम्प्रूव करने में मदद करेगी दोस्तों। आज की जो डाइट है वो एकदम जो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ वो बिल्कुल एकदम एक्सपेरिमेंटल है दोस्तों। तो आप इस चीज़ को ज़रूर अपनी लाइफ में कीजिए और ज़रूर सक्सेसफुल हो, हो, हो जाओगे आप दोस्तों अपनी इस 1600 मीटर रनिंग में दोस्तों। अगर ये चीज़ें जो चीज़ें मैं आपको बताता हूँ, एक्सपीरियंस चीज़ें बताता हूँ, और मैं दोस्तों यूट्यूब के आपको ऊपर बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स मिल जाएंगे, ऐसे चैनल्स मिल जाएंगे जिन पे बहुत सारी चीज़ें बताई जाती है, बट मैं वही चीज़ें आपको बताऊंगा जो आपकी लाइफ में इंपॉर्टेंस रखती है, जो आपको यहाँ पर मददगार साबित हो सकती हैं दोस्तों। तो वही चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूं दोस्तों। तो सुबह सुबह से क्या करना है आपको, जब रनिंग प्रैक्टिस के लिए जाने से पहले आपको कुछ खाना अत्यंत आवश्यक होता है दोस्तों, ताकि रनिंग के समय आपको एनर्जी मिल सके दोस्तों। तो रनिंग से पहले आपको सिर्फ एक केला खा सकते हैं। यदि आप केला नहीं खाना चाहते हो दोस्तों तो भिगोए हुए एक मुट्ठी देसी चने या भिगोए हुए 10 से 15 जो है बादाम आप ले सकते हैं दोस्तों। यदि आप चने या बादाम खाना चाहते हैं तो रात को सोते समय ही उन्हें तांबे के किसी भी बर्तन में भिगोकर रख दें दोस्तों, क्योंकि तांबे के बर्तन में ही उनकी क्या है वो जो डाइट है आपके लिए फ़ायदा देगी दोस्तों। तथा सुबह उठकर ही उनका क्या है सेवन करना दोस्तों। अपने ध्यान रखें कि रनिंग से पहले अधिक मात्रा में ना खाएं दोस्तों, अन्यथा शरीर में नुकसान हो सकता है। और सुबह जब आप सुबह उठते हो तो उठते ही क्या एक गिलास पानी पीना भी आपके लिए आवश्यक है दोस्तों, और आपको पीना है दोस्तों। तो रनिंग करते समय बहुत अधिक मात्रा में पसीना आता है, जिससे क्या शरीर में जो पानी की कमी भी होती है। तो पसीने के साथ साथ क्या है जो इलेक्ट्रोलाइट जैसे सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम और क्लोराइड भी शरीर से बाहर निकलते हैं। ये इलेक्ट्रोलाइट शरीर के नॉर्मल फंक्शन करने के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, इसलिए आवश्यकता अनुसार हमें क्या पानी पीना बहुत ही ज़्यादा अत्यंत आवश्यक होता है दोस्तों। इलेक्ट्रोलाइट की कमी को क्या है डाइट के डाइट के लिए जो है डाइट के, के लिए जो है लाए जाने वाले जो खाद्य पदार्थ हैं उनको क्या पूरा किया जा सकता है दोस्तों।
रनिंग में लगभग 45 मिनट बाद आपको एक दूध गिलास पीना है दोस्तों। 10 से 15 बादाम या भिगोए हुए चने वो खाने हैं दोस्तों आपने। रनिंग करने के बाद जब आप आते हो दोस्तों, उसके 45 मिनट बाद आपने एक दूध का गिलास, 10 से 15 बादाम या भिगोए हुए चने खाने हैं दोस्तों आपने। उसका चने जो है वो शरीर में क्या है, प्रोटीन की कमी को पूरा करते हैं और बादाम या चने की जगह आप सोयाबीन या का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। दूध में सभी पोषक तत्व पाए जाते हैं दोस्तों, तो इसलिए दूध शरीर के लिए कैल्शियम, इलेक्ट्रोलाइट, फैट और अन्य पोषक तत्वों की कमी को दूर करेगा दोस्तों। नेक्स्ट बात करता हूं दोस्तों कि इसके आफ्टर इसके आफ्टर आप क्या है, ब्रेकफास्ट करना होगा। उसके बाद आपको जो कि दूध पीने से डेढ़ से दो घंटे बाद करना है आपको। यदि आप अंडे खाते हैं तो ब्रेकफास्ट में दो उबले हुए अंडे और ब्रेड ले सकते हैं। प्योर वेजिटेरियन दूध के साथ ओट्स ले सकते हैं दोस्तों। ओट्स में प्रोटीन के साथ साथ क्या है, अन्य पोषक तत्व भी पाए जाते हैं दोस्तों। ब्रेकफास्ट करने का जो सही समय है वो आठ बजे होता है। उसके पश्चात बारह सौ यानी कि बारह बजे के बाद बारह बजे के आसपास आप क्या करो, दो फ्रूट सलाद की एक प्लेट का सेवन करो दोस्तों। फ्रूट सलाद से आपको क्या है, फाइबर मिलते हैं जो कि भोजन में जो पाचक जो है उसको क्या पाचन के लिए जो है अत्यंत आवश्यक होते हैं दोस्तों। तो दोपहर में दो बजे लंच करें। लंच में आप चपाती, चावल, हरी सब्जी, लस्सी, दही, सलाद इत्यादि का सेवन कर सकते हो दोस्तों। ये सब खाने की वस्तुएं आपको आवश्यकता अनुसार ही आपको खानी है। बहुत अधिक सेवन नहीं करना है, बहुत ज़्यादा नहीं खाना है। हरी सब्जी, सलाद, लस्सी और दही का भरपूर सेवन करना है। दोपहर में आप एक चम्मच शुद्ध देसी घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, परंतु घी का जो इस्तेमाल है वही रनर करे जो कम से कम पाँच किलोमीटर प्रतिदिन दौड़ते हों। और 1600 मीटर जो आर्मी रनिंग है उसका डाइट है वो भी मैं आप लोगों को एक माध्यम से आपको बता रहा हूँ यहाँ पर। तो ये सारी चीज़ें आपको ज़रूर करनी है दोस्तों। आपको जो समय है सुबह पाँच बजे आपको उठना है। उसके बाद आपको खाने का जो खाने के दौड़ने से आधा घंटा पहले आपको क्या एक केला बादाम जो मैंने आपको बताया, भिगोए हुए चने, वो आप क्या है बेस्ट डाइट की तरह आप ले सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों उसके बाद आपको अगर 6:45 AM के दौरान आपने दौड़ने के बाद अगर 10 से 15 मिनट भिगोए हुए अगर बादाम और वो एक मुट्ठी चने, सोयाबीन और गिलास के दूध के साथ लेना है। और उसके बाद आपको ये बेस्ट डाइट है जो आप लोगों को मैं बता रहा हूँ दोस्तों। इसका सवा आठ बजे आपने ब्रेकफास्ट कर लेना है। एक प्लेट दलिया या ओट्स या चार ब्रेड या एक कप दाल या एक गिलास दूध और दो उबले हुए अंडे, आमलेट, चार ब्रेड और एक कप दाल प्लस एक कप चाय दोस्तों। उसके बाद आपने बारह बजे क्या है, लंच से पहले क्या कर लेना है, एक प्लेट जो है सलाद प्लस फ्रूट आपने लेना है और बेस्ट डाइट की तरह सो दोस्तों दो बजे में आपको लंच करना है, उसका चपाती, दाल, हरी सब्जी, सलाद या एक दही कटोरी या गिलास आप ले सकते हो दोस्तों, लस्सी लेने लस्सी ले सकते हो। उसके बाद आपने चपाती, दाल या एक पीस चिकन या फ़िश या प्लस सलाद ले सकते हो दोस्तों। उसके बाद साढ़े चार बजे के करीब आपने स्नैक्स लेना है, जिसमें आपको एक गिलास फ्रूट जूस, कॉफ़ी या वेज सूप या कुछ स्नैक्स ले सकते हो। उसके बाद आपने वेज की तरह वेज जो डाइट की तरह या चिकन सूप आप ले सकते हो दोस्तों। उसके बाद आठ बजे के करीबन आपको क्या करना है, डिनर करना है। दो चपाती चावल, एक कटोरी दाल, सब्जी या सलाद ले सकते हैं, वेज डाइट की तरह आप ले सकते हो दोस्तों इसको। उसके बाद आपने रात के नौ बजे डिनर के बाद एक गिलास दूध और एक गिलास दूध दोनों वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन दोनों के लिए सेम है दोस्तों। यहाँ पर शाम को जो है डिनर जब आप करते हो आठ बजे से पहले कर लें। डिनर हमेशा हल्का करें। नॉन वेज खाने वाले जो है शाम के समय एक पीस चिकन या फ़िश भी ले सकते हैं दोस्तों। चिकन या फ़िश का सेवन दोपहर में लंच के समय भी किया जा सकता है। डिनर में वेज खाने वाले चपाती, सब्जी, दाल, चावल या सलाद ले सकते हैं। रात को सोने से पहले एक गिलास दूध अवश्य पी लें। दोस्तों खाने की मात्रा अपने शरीर और रनिंग के अनुसार ही लें। अत्यधिक मात्रा में खाना खाने से वजन बढ़ सकता है तथा कम मात्रा में खाना खाने से दुर्बलता आ सकती है, जिससे आपके रनिंग स्टेमिना में फ़र्क पड़ सकता है दोस्तों। यदि रनिंग रनिंग करते समय आपके पैरों में दर्द होता है तो आप दूध की मात्रा का अधिक सेवन कर सकते हैं, क्योंकि दूध में भरपूर मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है। ध्यान रखें कि खाने के समय खाना जो है हमेशा सही मात्रा में जो है प्रोटीन, मिनरल, हरी सब्जियां तथा सलाद का सेवन करें और कार्बोहाइड्रेट्स तथा फैट का इस्तेमाल जो है सीमित मात्रा में करें। ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं और इंडियन आर्मी रनिंग के दौरान समय पर बॉडी वेट भी चेक करते रहें। बॉडी वेट ना बढ़ने दें और अंडर वेट भी ना हो दोस्तों। दोस्तों ये थी इंडियन आर्मी की 1600 मीटर जो रनिंग का जो है डाइट प्लान। तो इस डाइट प्लान से आप अपने टेस्ट के अनुसार डिश का बदलाव कर सकते हैं, परंतु हमेशा याद रखें कि आपका जो है डाइट प्लान में उचित मात्रा में पोषक तत्व होने चाहिए दोस्तों। डाइट प्लान में ध्यान रखें कि आपके द्वारा रनिंग में खर्च होने वाली कैलोरी, जितनी कैलोरी भी आपके खाने में हो, ज़्यादा कैलोरी लेने से मोटापा तथा कम कैलोरी से क्या है, कम वेट हो जाता है दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप भी इंडियन आर्मी के डाइट प्लान को अगर फॉलो करके 1600 मीटर आर्मी रनिंग की तैयारी कर सकते हैं तथा इंडियन आर्मी के फिजिकल टेस्ट को पास कर सकते हैं। आप आर्मी जो फिजिकल टेस्ट को सफलतापूर्वक क्या है पास करना चाहते हैं तो आप तीन महीने तक आर्मी फिजिकल टेस्ट के टिप्स को फॉलो करके इंडियन आर्मी के फिजिकल टेस्ट को पास कर सकते हैं दोस्तों। और यदि आपको डाइट प्लान से संबंधित कोई भी सुझाव चाहिए तो आप नीचे कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं और आपके पास डाइट प्लान से संबंधित अगर कोई अच्छा टिप्स हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में सेक्शन में के में क्या मेरे साथ शेयर कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों अगर जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो फेसबुक और व्हाट्सएप पर भी मुझे अवश्य इस जानकारी को शेयर करें और भी लोगों के साथ और व्हाट्सअप एंड फेसबुक फेसबुक पे मुझे फॉलो कर लें दोस्तों। तो दोस्तों ये जानकारी आशा करता हूँ आप लोगों को अच्छी लगी होगी। वीडियो काफ़ी लंबा हो गया, बट आई होप कि ये आप लोगों की जानकारी के लिए था और ये जानकारी आप लोगों को होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जितने भी यहाँ पर यंगस्टर हैं, जितने भी जो आर्मी भर्ती की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, तो उनके लिए ये डाइट प्लान बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैं आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी और ज़्यादा से ज़्यादा अगर अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा और भी लोगों के साथ शेयर करें ताकि और भी बच्चों तक ये जानकारी पहुँच सके और वो भी अपनी तैयारी इसी डाइट के अकॉर्डिंग कर सकें दोस्तों। तो दोस्तों इसी तरह आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी वीडियोज़ मैं और लेके आता रहूँगा। तो मिलते हैं इसी तरह एक नेक्स्ट इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।